नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सभी मेना नाम दीपागे सर और स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर आज के इस वीडियो लेक्चर के अंदर मैं आपने कुछ व्यूज रखना चाहता हूं जो कि कमेंट्स पढ़ने के बाद मैंने ये व्यूज बनाये हैं व्यूज करना चाहिए क्योंकि बहुत सारी मर्ज कर देना चाहिए डिसंबर के लिए काफी कह रहे हैं नहीं हो जाए तो सही हमारे इंटर्बी है यह हमारा फाइनल भी है अब क्या करेंगे आगे तो बहुत सारी अलग अलग व्यूज है सारे स्वाइश की बाइए मेरा व्यूज के अंदर कि आप क्या सोचते हो ओनलाइन एक्जाम होना चाहिए नहीं है आज कि लेक्चर के अंदर आज कि वीडियो के अंदर मैं इंस्ट्रीट से रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरा मानना यह है कि अगर आप ओनलाइन एक्जाम रख रहे हो तो रख लीजिए काफी स्टूड क्या इसके लिए काफी स्टूड कहते हैं गच्चे का कमेंट पड़ा मैंने कि उसके लिए मुझे अलग से डिलवाना पड़ेगा ऐसे नेट चलता नहीं है वहाँ पर हमारा सिगनल नहीं आते डंग से लाप टॉप नहीं है किसी के पास स्मार्ट फॉन नहीं है बहुत सारी प्रॉलम नहीं है जो स्टूडंट ऑनलाइन इक्जाम देना चाहता है वो देदे क्या प्रॉलम आ रही है जिसके पास लापटॉप है पॉन इसमार्ट फॉन या किसी भी किनेट प्रॉक्याब यह व्यू है कि online exam होना चाहिए यह नहीं होना चाहिए होना भी चाहिए और नहीं भी होना चाहिए इसका मतलब भी हो मेरे दोश्त कि आपना opt-out अप्शन लेकर आओ कि जिस student को online exam देना है वो दे सकता है जिस student को online exam नहीel यह जो होना चाहिए मेरा warto यह उपना उपली का सब्सक्राइब सब्सक्राइब लगा यह ProsREY को इसके alegre होना चाहिए वह इस UCDD के दे को सब्सक्राइब गारा इसके मुंस्ध्ण करका इसे में जो यह एकाम करण joue और opt-out option ज़रूर लेकर आए मेरी रिक्वेस्ट है इंसिटूट से इंसिटूट के प्रेसिडेंट सर से कि opt-out option का ज़रूर लगए option दे जिए स्टूट को कि मालो coffee student सर नहीं दे पाएंगे अगर आप online exam रखते हैं अगर आप online exam रखते हैं तो coffee student दे नहीं नहीं पाएंगे exam वो coffee student का comment कर रहा है मैं नहीं दे पाऊंगा रिजन बिंग क्या में पर स्मार्ट फॉन नहीं है तो laptop तो दूर की बात है बहुत सारी इसु है तो सर मैं तो offline दे पाऊंगा मेरे को यहीं कर सकता हूं मैं इस वज़े से आप क्या करें तो मेरी क्योंकि हर कोई exam नहीं दे बाएगा इस case के अंदर सबने फीज भरी है और financial problem है इस situation में तो कुछ जादा ही है lockdown period में जब जादा ही हो दिया financial position बहुत खराब चल रही है तो financial crisis चल रहे है अब इस case के अंदर एक student ने फीज भर दी exam form और exam fees भरने के बाद और वो अगर नहीं नहीं देगा exam तो इसको December में दुवारा भरनी पढ़नी पढ़ेगा exam fees यह है तो आप एक option लिया यह जो सबसे best है आप exam cancel मत करिए exam merge मत करिए option लिया यह जैसे CS Institute लाए था option लिया यह option लिया है जिसके option दे दे इस student को कि अगर वो September में देना चाहता online exam तो दे दे नहीं देना सब्सक्राइब नौ फीस फीस हो जाएगी तो यह benefit हो जाएगा काफी student कहीं गया ठीक है चलो कोई नहीं December में दे देंगे है ना सरी बहुत अच्छा benefit हो जाएगा क्योंकि अगर मान लेते हैं बहुत सारी student है इसे इंके वास phone नहीं है phone है तो net connectivity है नेट चलता नहीं है अगर online exam देना है वो अपना online exam देगा जिसको नहीं देना वो अपना December में मर्ज करवा लेगा simple logic है अब जो क्याता है कि मेरा time waste हो रहा है या मेरा बहुत सारे साल निकले कब से try कर रहा हूं पर होई नहीं रहा exam postpone पे postpone होई जा रहे है मेरी त्यारी पूरी है तो अपना online exam देगा कि जिसको online exam देना है वो देजिए जिसको online exam नहीं देना को अपना December में मर्ज करा लीजिए और जो भी examination fees होगी उस examination fees को वहाँ पर urges कर दीजिए और यह best तरीका है मेरे हिसाब से मेरा point of view मैंने अपने रखा आप भी अपना point of view नीचे comment में बताईए कि जो आपका तरीका सर यह best है यह अपना point of view रखे सर मैं भी इस पर एक वीडियो बनाऊँगा कि हाँ काफी student का मानना है कि यह तो व्यूज रखना बहुत important है अगर आप व्यूज रखते हो कि सरी मेरा मानना है कि पूरे cancel कर देना चाहिए पूरे cancel नहीं करना चाहिए को क्यों करो इसको तो क्यों क्यों मर्च करो भाई हमारे तो एक त्यारी पूरी है तुम तुम करें एक्जाम देंगे तो मेन ओप्सन तो यह है जो मैंने भी बताया कि opt-out खतम करते हैं को जो देना चाहता है वो देगा जो नहीं देना चाहता वो दिसम्बर मर्च करवाएगा अपना simple logic है और अपकी examination fees करती है जो कि 1200 फिज दबारा नहीं बरना चाहता है एक बारा 12-sore यह 14-sore पर इंटर का और फाइनल का तो बहर भी अठाइस ओर बोध गुरूप के लिए जो बहरा है को दुबारा नहीं बरना चाहता भाई दुबारा नहीं बरना चाहता अटेम्ट तो नहीं लगता अगर और eczam fees दे दी आपने और आप paper देनें गई तो इसको अटम cioè पर दोस्त पर अपने दिया तो फीस का दुख जो होता है 28 फेवागूर का या 12 सोर पर तो यह सब वह दुख जो है वह वह सब को बता है कि इतना यार खामका के भर दी जब एक्जाम दे रहें नहीं था तो तो इसलिए ऑप्शन लिया हो कि जो एक्जाम देना चाहता है ओनला यह वीडियों को अगर आप से शाद शर खरें तो यह वीडियों के और दे si Johannes αλλά पर यह learners यह बहुत अच्छा तरीका जिसको connect ही इस होगा जिसको मोबाइल ईसु है जिसको का लैपटोप इसु है तो फो बनांत करा लेगा ऑफ लान तक साइब दिसंबर Tub और उसके अंदर देगा तो दोस्तों आज की वीडियो में छोटी वीडियो थी पर एक बहुत जादा रिक्वेस्ट करी है सर से अपने इंसिट्यूट से जो कि हमारा इंसिट्यूट है और रिक्वेस्ट यह है कि सर अप्ट आउट ऑप्शन जरूर आना चाहिए ऑप्शन दीजे इस टूट को कि फीज का सर फीज का बहुत दिक्काद रहती है और जो बारा सो रुपर अठाइस सो रुपर भरे है तो वह बहुत ज़रा दुख देता है अगर हमने एक्जाम नहीं क्या है कि आप क्या सोचते हो ओनलाइन एक्जाम के वारे में और जो मैंने बताया opt-out notion is best or not यह मारे लिए सही रहेगा यह नहीं रहेगा अगर सही आपके लगता है आपको सही रहेगा तो इसको सेर करिए नहीं लगता तो सेर मत करिए थैंक यू दोस्तो आज कि इस वीडि और शेर जरूर करें थैंक यू